Hi everyone, BA program की 30 दिसंबर से ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो रही हैं। आपको ये इन्फॉर्मेशन मैंने एक दो दिन पहले प्रोवाइड करी थी। अब इन ऑनलाइन क्लासेस का जो शेड्यूल है वो SOL की वेबसाइट पर आ गया है। यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि ऑनलाइन क्लासेस आपकी फ़र्स्ट सेमेस्टर में पूरे टाइम के लिए नहीं होंगी, सिर्फ कुछ टाइम के लिए होंगी और लगभग लगभग मिड जनवरी के आसपास ये क्लासेस ऑफलाइन मोड में शिफ्ट कर दी जाएंगी और ऑनलाइन क्लासेस आपकी माइक्रोसॉफ्ट टीम्स ऐप में होंगी। फ़िलहाल जैसे जैसे अपडेट आती है वैसे वैसे आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है। ये शेड्यूल आप अपने सामने देख रहे हो। यहाँ पर आपकी टोटल चार सब्जेक्ट की क्लासेस का शेड्यूल आया है। आपके पास तीन सब्जेक्ट होंगे डिसिप्लिन के, जिसमें से दो आपके मेजर होंगे और एक माइनर होगा। आप अपनी फ़ी रिसिप्ट को डाउनलोड करो। जिस भी कैटेगरी के आपके पास दो सब्जेक्ट हैं वो आपका मेजर है और तो तीसरा सब्जेक्ट है वो आपका माइनर है। ठीक है, तो ये इस तरीके से आपको क्लासेस देखनी है। इसके अलावा जो चौथा, ये चौथा सब्जेक्ट है वो आपका जेनरिक इलेक्टिव है। जेनरिक इलेक्टिव की क्लासेस का यहाँ पर टाइमिंग मेंशन है। ये जो क्लासेस हैं दिसंबर तीस को लगेगी और जनवरी के अंदर आप देख सकते हो इन डेट्स में ये क्लासेस लगेंगी, दो, तीन, चार, पाँच, छः, नौ, दस, ग्यारह, बारह। अब जनवरी बारह के बाद का शेड्यूल नहीं आया है because expected है कि उसके बाद क्लासेस ऑफलाइन मोड में शिफ्ट कर दी जाएंगी। यहाँ पर आप अपनी फ़ी रिसिप्ट से मैच करके देख लीजिएगा सब्जेक्ट, जो भी आपकी फ़ी रिसिप्ट में सब्जेक्ट हैं। याद रखिए डिसिप्लिन वाले और जेनरिक वाले, इन दोनों कैटेगरी के सब्जेक्ट की क्लासेस लग रही हैं। अभी value added course, skill enhancement course और ए ई सी कोर्स। ए ई सी में इन्वायरमेंटल साइंसेस है, स्किल इन्हांसमेंट में कम्युनिकेशन या रंगमंच जो भी होगा आपके पास, उनकी क्लासेस फ़िलहाल नहीं लग रही हैं और वैल्यू एडिड कोर्स की क्लासेस फ़िलहाल नहीं लग रही हैं। हो सकता है जब वो ऑफलाइन मोड में हो वो क्लासेस उस टाइम पर लगें। फ़िलहाल ये जो शेड्यूल है आपके सामने है, आप इसको समझ सकते हो और समझ में नहीं आता है तो जस्ट अपनी फ़ी रिसिप्ट को डाउनलोड करो, उसमें ये देखो कि कौन कौन से सब्जेक्ट लिखे गए हैं। आपकी फ़ी रिसिप्ट में से चार सब्जेक्ट की क्लासेस आपको इसमें मिल जाएगी, तीन सब्जेक्ट की नहीं मिलेगी, वो आपका ए ई सी में ई वी एस की नहीं मिलेगी, स्किल इन्हांसमेंट कोर्स की नहीं मिलेगी और वैल्यू एडिड कोर्स की नहीं मिलेगी because उसका शेड्यूल नहीं आया है। इन चारों सब्जेक्ट की क्लासेस आपकी ऑनलाइन होनी है जो आपके सामने अभी इस वक्त मेंशन है। अपना टीम्स ऐप डाउनलोड करके रखिए, हो सकता है आईडी पासवर्ड आपको एसएमएस के थ्रू भेजा जाए या फिर ऐसा हो सकता है कि बिना आईडी पासवर्ड के ही आप क्लासेस ज्वाइन कर पाओ। उसके लिए थोड़ा सा आपको और इंतज़ार करना पड़ेगा। फ़िलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.